पद्म पुराण के सरखंड में संन्यासी के नियम। व्यास जी कहते हैं, द्विजवरो, इस प्रकार आश्रम में निष्ठा रखने वाले तथा नियमित जीवन बिताने वाले सन्यासियों के लिए फल, मूल अथवा भिक्षा से जीवन निर्वाह की बात कही गई। उसे एक ही समय भिक्षा मांगनी चाहिए। अधिक भिक्षा के संग्रह में आसक्त नहीं होना चाहिए, क्योंकि भिक्षा में आसक्त होने वाला संन्यासी विषयों में भी आसक्त हो जाता है। सात घरों तक भिक्षा के लिए जाए, यदि उनमें ना मिले तो फिर नहीं मांगे। भिक्षु को चाहिए कि वे एक बार भिक्षा का नाम लेकर चुप हो जाए और नीचे मुँह किए एक द्वार पर उतनी ही देर तक खड़ा रहे जितनी देर में एक गाय दुही जाती है। भिक्षा मिल जाने पर हाथ पैर धोकर विधि पूर्वक आचमन करे और पितृ होकर मौन भाव से भोजन करे। पहले वह अन्न सूर्य को दिखा ले, फिर पूर्व की ओर मुख होकर पाँच बार प्राण अग्निहोत्र करके, अर्थात प्राणाई स्वाहा, अपानाई स्वाहा, समानाई स्वाहा, व्यानाई स्वाहा, उदानाई स्वाहा। इन मंत्रों से पाँच ग्रास अन्न मुँह में डालकर एकाग्रचित होकर आठ ग्रास अन्न भोजन करे। भोजन के पश्चात आचमन करके भगवान ब्रह्मा जी एवं परमेश्वर का ध्यान करे। तोम्बी, लकड़ी, मिट्टी तथा बाँस, इन्हीं चारों के बने हुए पात्र संन्यासी के उपयोग में आते हैं। ऐसा प्रजापति मनु का कथन है। रात के पहले पहर में, मध्य रात्रि में तथा रात के पिछले पहर में विश्व की उत्पत्ति के कारण एवं विश्व नाम से प्रसिद्ध ईश्वर को अपने हृदय कमल में स्थापित करके ध्यान संबंधी विशेष श्लोकों एवं मंत्रों के द्वारा उनका इस प्रकार से चिंतन करें। परमेश्वर संपूर्ण भूतों के आत्मा, अज्ञान में अंधकार से परे विराजमान, सबके आधार, अव्यक्त स्वरूप, आनंद में, ज्योतिर्मय, अविनाशी, प्रकृति और पुरुष से अतीत, आकाश की भांति निर्लेप, परम कल्याण में समस्त भावों की चरम सीमा, सब पर शासन करने वाले तथा ब्रह्म रूप हैं। तदंतर प्रणव जप के पश्चात आत्मा को आकाश स्वरूप परमात्मा में लीन करके उनका इस प्रकार ध्यान करें। परमात्मा देव सबके ईश्वर, हृदय आकाश के बीच विराजमान समस्त भावों की उत्पत्ति के कारण आनंद के एकमात्र आधार तथा प्राण पुरुष श्री विष्णु हैं। इस प्रकार ध्यान करने वाला पुरुष भव बंधन से मुक्त हो जाता है। जो समस्त प्राणियों का जीवन है, जहाँ जगत का लय होता है तथा मुख्य पुरुष जिसे ब्रह्म का सूक्ष्म आनंद समझते हैं, उस परम व्योम के भीतर केवल अद्वितीय ज्ञान स्वरूप ब्रह्म स्थित है, जो अनंत सत्य एवं ईश्वर रूप है। इस प्रकार ध्यान करके मौन हो जाएँ। ये सन्यासियों के लिए गोपनीय से भी अत्यंत गोपनीय ज्ञान का वर्णन किया गया। जो सदा इस ज्ञान में स्थित रहता है, वे इसके द्वारा ईश्वरीय योग का अनुभव करता है।
इसलिए संन्यासी को उचित है कि वे सदा ज्ञान के अभ्यास में तत्पर और आत्मविद्या परायण होकर ज्ञान स्वरूप ब्रह्म का चिंतन करे, जिससे भाव बंधन से छुटकारा मिले। पहले आत्मा को सब दृश्य पदार्थों से पृथक केवल अद्वितीय आनंदमय अक्षर अविनाशी एवं ज्ञान स्वरूप जान लें। इसके बाद उसका ध्यान करें, जिनसे संपूर्ण भूतों की उत्पत्ति होती है, जिन्हें जानकर मनुष्य पुनः इस संसार में जन्म नहीं लेता, वे परमात्मा इसलिए ईश्वर कहलाते हैं कि वे सबसे परे स्थित हैं। सबके ऊपर अध्यक्ष रूप से विराजमान है, उन्हीं के भीतर उस शाश्वत कल्याण में अविनाशी ब्रह्म का ज्ञान होता है, जो इस दृश्य जगत के रूप में प्रत्यक्ष और स स्वरूप से प्रोक्ष हैं। वे ही महाश्चर्य देव हैं। सन्यासियों के जो व्रत बताए गए हैं, वैसे ही उनके भी व्रत हैं। उन व्रतों में से एक एक का उल्लंघन करने पर भी प्रायश्चित करना पड़ता है। संन्यासी यदि कामना पूर्वक स्त्री के पास चला जाए तो एकाग्रचित होकर प्रायश्चित करे। उसे पवित्र होकर प्राणायाम पूर्वक सांत्वन व्रत करना चाहिए। सांत्वन के बाद चित्त को एकाग्र करके शोच, संतोष आदि नियमों का पालन करते हुए वह कृच्छ व्रत का अनुष्ठान करे। तंत्र आश्रम में आकर पुनः आलस्य रहित होकर भिक्षु रूप से विचरता रहे। असत्य का प्रयोग कभी नहीं करना चाहिए, क्योंकि यह झूठ का प्रसंग बड़ा भयंकर होता है। धर्म की अभिलाषा रखने वाला संन्यासी यदि झूठ बोल दे तो उसे उसके प्रायश्चित के लिए एक रात उपवास और सौ प्राणायाम करने चाहिए। बहुत बड़ी आपत्ति में पड़ने पर भी संन्यासी को किसी दूसरे के यहाँ से चोरी नहीं करनी चाहिए। स्मृतियों का कथन है कि चोरी से बढ़कर दूसरा कोई अधर्म नहीं है। हिंसा, तृष्णा और याचना ये आत्मज्ञान का नाश करने वाली है। जिसे धन कहते हैं, वह मनुष्य को बाह्य प्राण ही है। जो जिसके धन का अपहरण करता है, वह मानो उसके प्राण ही हर लेता है। ऐसा करके दुष्ट आत्मा पुरुष आचार भ्रष्ट होकर अपने व्रत से गिर जाता है। यदि संन्यासी अकस्मात किसी जीव की हिंसा कर बैठे तो कृच्छ, अतिकृच्छ तथा चंद्रायन व्रत का अनुष्ठान करे। यदि भिक्षु का उसकी अपनी इंद्रियों की दुर्बलता के कारण किसी स्त्री को देखकर मन विचलित हो जाए तो उसे सोलह प्राणायाम करने चाहिए। विद्वानों, दिन में मन विचलित होने पर वह तीन रात का व्रत और सौ प्राणायाम करे। यदि वह एक स्थान का अन्न, मधु, नवीन श्राद्ध का अन्न तथा खाली नमक खा ले तो उसकी शुद्धि के लिए प्रजापत्य व्रत बताया गया है।
सदा ध्यान में स्थित रहने वाले पुरुष के सारे पातक नष्ट हो जाते हैं। इसलिए महेश्वर का चिंतन करते हुए सदा उन्हीं के ध्यान में संलग्न रहना चाहिए। जो परम ज्योति स्वरूप ब्रह्म सब का आश्रय, अक्षर, अव्यय, अंतरात्मा तथा परब्रह्म है, उन्हीं को भगवान महेश्वर समझना चाहिए। ये महादेव जी केवल परम शिव रूप हैं, ये ही अक्षर अद्वैत एवं सनातन परम पद हैं। वे देव स्वप्रकाश स्वरूप हैं, ज्ञान उनकी संज्ञा है, वे ही आत्म योग रूप तत्व हैं, उनमें सबकी महिमा प्रतिष्ठा होती है, इसलिए उन्हें महादेव कहा गया है। जो महादेव जी के सिवा दूसरे किसी देवता को नहीं देखता, अपने आत्म स्वरूप उन महादेव जी का ही अनुसरण करता है, वह परम पद को प्राप्त होता है। जो अपने को उन परमेश्वर से भिन्न मानते हैं, वे उन महादेव जी का दर्शन नहीं पाते, उनका परिश्रम व्यर्थ हो जाता है। एकमात्र परब्रह्म ही जानने योग्य अविनाशी तत्व हैं। वे ही देवादिदेव महादेव जी हैं। इस बात को जान लेने पर मनुष्य कभी बंधन में नहीं पड़ता। इसलिए संन्यासी अपने मन को वश में करके नियम पूर्वक साधन में लगा रहे तथा शांत भाव से महादेव जी के शरणागत होकर ज्ञान योग में तत्पर रहे। ब्राह्मणों, इस प्रकार मैंने आप लोगों से सन्यासियों के कल्याण में आश्रम धर्म का वर्णन किया। इसे मुनिवर भगवान ब्रह्मा जी ने पूर्व काल में उपदेश किया था। संन्यास धर्म से संबंध रखने वाले ये परम उत्तम कल्याण में ज्ञान साक्षात शंभु ब्रह्मा जी का बताया हुआ है। अतः पुत्र, शिष्य तथा योगियों के सिवा दूसरे किसी को इसका उपदेश नहीं करना चाहिए। द्विजवरो, इस प्रकार मैंने संन्यासी के नियमों का विधान बताया है। ये देवेश्वर ब्रह्मा जी के संतोष का एकमात्र साधन है। जो मन लगाकर प्रतिदिन इन नियमों का पालन करते हैं, उनका जन्म अथवा मरण नहीं होता।